आज चो अन्ना हजारे जी के साथ में बैठक हुई बहुती स्वार्ट पूंड वातावन के अंदर बैठक हुई और निच्चे तुरूप से अन्ना हजारे जी का लगातार ये पिशानों के लिए प्रियास रहा है और निरंतर इनके पिसानों के विश्यों को लेकर केंदर सरकार के पास में पत्र भी उनकी समयश्यों को लेकर आए और उनके आदार पर लगातार मंत्रा लेके द्वारा उनके पत्रों को महत्व देते हुए और उसके उपर काम करते हुए ऐसे कई बिंदू थे जिसमें किसानों की समश्यों का समाधान हम किस तरह से करें तो इसको लेकर लगातार प्रियास किये गए और कई ऐसे कार्य कर्शी मंत्रा ले के द्वारा जो अनाज जारे जी के शुजाव के अधार पर किये गए और जिसका किसानों को प्रत्यक्स आज उसका लाब भी मिल रहा है जिसमें उन्होंने किसानों के लिए आज चाहे MSP की विशे पर पहले जब पत्राया था तो कहा था तो MSP को डेड़ गुना करने का विशे था तो डेड़ गुना किया गया और साथी किसानों के लिए आर्थिक सहाईता का विशे था तो उसके उपर भी किसान संबान नीदी के तौर पर च्छह हजार रुपे परतिवर्स किसान के खाते में डालना प्रारम किया से और च़ार मिए के अंदर किसान के खाते ने चारवधार आज दुच्छार रुपे डाले जार्किया गया ऑज पासल विम होज необход तो ष्वैचिक किया गया कि कई ऐसे बाद का लाब इस तरह से उनको लगता है कि नहीं लेना चाहिए हमें उनका प्रीमिएम लगता था लेकिन उनको कभी उसका उपयोग नहीं होता तो उनकी भी जो शिकायति थी तो उसके उपर भी स्वेचिक किया गया है और कुल मिला कर अन्ना हजारी जी के जो भी पत्राएं उनको अमने समय पर जबाब भी दिया और बजट के अंदर भी उन्होंने कहा था कि बजट को बढ़ाया जाए तो मुझे आज बताते हुए प्रसंता हो र बजटे वह एक लाग 35,000 करोड रुपे का प्रावदान किया गया है तो इसे साफ जाहिर होता है कि नरंदर मोदी जी की जो सरकार है वो किसानों के हित्में लगातार निरने करती आ रही है और आज जैसा कि अन्ना हजारी जी का ये भी एक था कि एक उच अधिकार कमीटी ब विए अन्ना हजारी जी ने जो अभी पत्र और दिया है जिसको भी उसके साथ में जोडते हुए उनके जो विशह होंगे उनके उपर ये उच तरी जो कमीटी होगी उचादीगार कमीटी ये जो भी किसानों के हित्मे निर्णे होगा उस कमीटी के द्वारा निर्णे लिये जाएगा और छे महीने के अंदर इसका निर्णे आए ऐसा सरकार की और से प्रियास रहेगा और मुझे ये बताते हुए प्रसंता हो रही है कि आज अना हजारे जी ने जो किसानों के लिए जो विशे रखा और उसके लिए 12 सरकार ने लगातार प्रयास किया और आपके सुजाव की वज़े से किसान को भी लाब हो रहा है और आगे भी निरंतर इसी तरह से जिस तरह से आज उसी तरही कमिटी बनी है इसके द्वारा भी आने वाले समय के अंदर निच्ची तरूप से मैं कह सकता किसानों के जीवन के अंदर जो भी हम सुधार कर सकते हैं उनके जीवन में बहतर कर सकते हैं उसके लिए इस कमिटी के द्वारा निच्ची तरूप मिलेगा और जो एक और जो कमीटी के विशे पर बात हैं तो यह सारी कुल मिलाकर मेरा यही कहना है कि आज अना हजारी जी को मैं इस अवसर पिक्यों कि हमारे किशानों के विशे हो या सामाजिक जीवन के अंदर अन्य कई विशे पर आते हैं तब उनको हमेशा एक ही चिंता र लेती है और इसी चिंता को ध्यान में रखते हुए आज वारण सरकार है तो और नरेंदर मोदी जी की सरकार है वो निरंतर किसानों के हित्में और निरने लेती जा रही है तो मुझे यही है कि आज यह कमीटी जो गठित की गई है तो इस कमीटी के अंदर मुझे आने वाले समय के अंदर जो कमीटी के सदेश्य होंगे वो और हमारे अनाजारी जी का पीश मार्ग दर्श्टन मिलता रहेगा और निची तुरूप से यह जो आज कल कल तीस तारीका जो इनों ने नदे रने कर रख़ा ता कि हम अनसन का मार्य जो आज आजरी से आग्र किया और आपने इस बात को माना और जो लोकपाल का विशे था तो उसके उपर भी चर्चा हुई और लोकपाल के अंदर की उसके अंदर एक उचसतरी बैठक का भी अना अजारे जी को वहां पुस्तिति में होगी जिसमें आपके जो भी इश्यों होगे उनके उपर भी चर्चा होगी कुल मिला कर मेरा य 2022 तक परदानमंती जी का जो लक्सी है कि किसान की इंकम डबल करना है उस दरश्टी से निच्चे तरूप से प्रियास किये जाएंगे और अना हजारी जी को मैं आज इस अवसर पर धन्यवाद दूँगा कि उन्होंने उनके जो लगातार पत्र आ रहे थे और उसके पत्र को मै स्वयम लेकर यहां पर आया और उनके जो अंसन का निर्ने था उसको आपने हमारे निवेदन के उपर कहा है कि अंसन है वह वापस लेने का निर्ने लिया इसके लिए मैं इनका बहुत-बहुत आभारी हूं और मैं अना हजारी जी को और हमारे फंडविशाब में मुक्यमंत शांति जी और शबी हमारे महाजन जी को श्वक्रशको में धन्याबादेता हूं और इसलिए कि आपने सबने बैठकर आज और अच्छा कelu हमारा वश्की जो निवेदन था उस निवेदन को आपने सवीकार किया इसके लिए भी आपको बहुत-बहुत-दन्यात कि इसो주 नह करते आया सवीदान ने दिया हुआ हमें अधिकारे वो शांतिशे मार्गशे श्यंतदा आहिंसा इसके मार्गशे अंदोलन करना दोश नहीं आत्मकलेश हमने करना है और सवीदना लोकों को होने हैं ऐसे सत्य अगर ऐसे अंदोलन ये करते आया और किसान के प्रश्ण पर मैं तीन साल से यह मुद्दा उठा रहा है कि किसान जो अत्मात्य करता है वो अत्मात्य ना हो वो अत्मात्य क्यों करता है लागत मुल्य फसल का लागत मुल्य उतना भी दाम नहीं मिलता है स्वामिनातन आयोक का अवाल है तो स्वामिनातन आयोक क्या कह रहे है कि लागत मुल्य पर पच्चास प्रतिशत बढ़ा कर देना और वह सरकार ने मान लिया कि हम पच्चास प्रतिशत लागत मुल्य पर पच्चास प्रतिशत बढ़ा कर देने का निर्ने सरकार ने लिया है ऐसा मुझे लेटर दिया है इसलिए वह लेटर देने के बाद पालन नहीं हुआ इसलिए मैं कल अन्शन पर बैठना आला था, आज उसमें ये पंद्रा मुद्धे हम जो दिये थे, उसका अभी दिल्ली से बात करके इसका निर्ने लिया है उन्होंने और मुझे विश्वास हो रहा है कि आपेक्षाता लोकों के बहुत है, लेकिन आगर ये पंद्रा मुद्धों पर स समयती जो बनेगी अभी उस पर चर्चा करके उसका अगर सही निर्ने हो गया तो किसाने के काफी हद तक समस्या दूर कफ हो जाएगी, और किसाने के लिए बहुत अच्छा काम हो गा, इसा मैं मानता हूं, मैं इस वक्त जादा ना कहता हूं, मैं अभी जो उद्विक जो हो कहता है, और मैं सोच रहाता है कि बस भगवान ने जो कर लिया मेरे से, उमर के 83 साल में साल तक जो भगवान ने कर लिया मेरे हाथ से, वो बस हो गया, अभी ये आखरी, लेकिन अभी ये जो तेंद्रा सरकार ने निर्ने ले लिया और पंधरा मुद्धो पर जो काम करने के ले जो तई किया है, इसके कारण मैं कल का अंशन स्तगित किया है। ने, आँ स्वाम अधला, इसमाला तुमाला जी मागने के लिए उदी, स्वामिनासन अयोगाच्चा शेपराशी, स्युकारने बाबत ये अंभल बयावन ने करने बाबत, मातरतिया बाबत तुमाला आत्ता पक्त पत्र में आला है, आनि तुमी उपशना जी घुष्णा के लिए उती, आशा परिसिती मधे तुम्ची, मजे तुमी उपशन करना रोता, मातरतिया आता मागे इतला है, और तुम्चा बद्दल, क्यों तुम्चा प्रति में बद्दल, जनते जा मना मधे काई शंका निरमन होने ची शक्केता है का? उच्चा अधिकार समयती जो ये लिख कर दिया, उच्चा अधिकार समयती जो नियुक्त होगी, सरकार के जो मेंबर होगे चार, उसमें हमारे भी होगे, और वो उच पर देखते रहेंगे, और सजेशन भी देदेंगे, आज तक क्या हो आज तक, ऐसे कोई कमिटी नहीं है, सरकार को पूछना अले लोग नहीं है, इसके करण एक बात नहीं हुई, आदी हमारे जब का अगरी कल्चर में, जिनका दिर गानुभव है, आज से हमारे लोग होंगे, कमिटी पर, और मैं भी बीज बीज में जाते रहूंगा, वाच करते रहूंगा, कि वो क्या हो रहा है, सही हो रहा है, इसके कारण मुझे विश्यास हो रहा है, जो दिल्ली के अंदर आंदोलुन की बात की है, तो दिल्ली के अंदर जो किसानों के जो ये तीन ब candles है, ये किसानु के जीवन में पृवर्टन करना वाले बेले जो अन्हाजारीजी ने बात किये कि किसानों के लिए हम क्या कर रहे हैं और किसान को किस तरह से आगे बढ़ा सकते हैं तो इस द्रश्टी से यह जो किसानों के लिए जो तीन महतोपुण बुले इसमें किसान को आजादी देने वाले बहुत आजाद होने के 70 साल बाद भी पिशेतर साल बाद भी किसान अपने उत्पाधन को मनचा अस्तान पर बेच नहीं सकता था इंकानूं के माध्यम से अब किषी मंदी के अंदर और कि यह दर बी सब्सक्राइब और दूसरा जोंट्सक्त में अब की इसके ऑप også ओपका दूंग को मनचा इस्तान पर और मन पर दो पर तो किसान स्वतंद्र वह कहीं पर भी अपने उत्पादन को बेश सकता है उसके खिलाब कोई कानुनी कारवाई नहीं होगी तो इस तरह से यह किसानों के हिद के कानुन बने हैं और इसलिए आज देश बर में इस कानुनों का समर्थन किया जा रहा है इन जो कानुन बने और दूसरा मेरा यह कहना है कि जो वोडर पर बैठे हैं किसान उनसे भी हमारी लगातार दस यरा वारता दोर की वारता हो चुकी है और उनका ये कहना है कि ये कानुन वापस लिये जाए और हमने ये कानुन से ही किसानों का अच्छा आने वाला कल है वो अच्छा होने वाला है तो इसलिए अगर इन में कहीं पर भी उनको संका या समाधान करने की आउशिक्ता है तो उसके लिए संसोधन के लिए भारत सरकार वो तैयार खड़िये लेकिन सिर्फ कानून वाफशी करना ये अंतिमल नहीं होता है क्योंकि हमेशा वारता के माध्यम से और उसका किसी दिशा में जाने से समाधार होता है जो आज हमारे अनादारीजी जिने इसका उदारन दिया और अपन सब के सामने है् कि उनके सामने जब बात रखी तो उन्होंने तुरंट आ कि नहीं आप जो भारत सरकार hanno करण रही है वह वास्ता में एक अच्छा कदम उन्होंने हमारे आज जो तो यह मेरे को जहां तक लगता है कि सभी जंदरी को पूरे देश ने देखा है कि उस दिन क्या हुआ तो इसलिए मैं सोचता हूं कि वहाँ जो बैटे किसाने उनके किसानों के कंदे पर बंदूग रखकर कोई दूसरे लोग निसाना साधना चाहरें और उसमें किसान का जीवन बहतर होने वाला है जीवन आगे बढ़ने वाला और किसानों की इंकम बढ़ने वाली है तो मैं सोचता हूं कि अब उन किसानों को भी इस आंधुलंस वापनी जिस तरह से आज अन्ना जारीज ने बहुत बड़ा दिल करके और देने लिया वैसा उनको भी निन